वेल, तो hey guys welcome to the my channel Manish Pankaj. तो वेल, इस वीडियो में बात करने वाले कि क्या हमें Roman Reigns जो कि NXT 2.0 के अंदर जाते हुए दिखाई दे सकते हैं। सो, इसको लेकर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट देखने को मिली है कि NXT का सुपरस्टार जो कि कॉल आउट करते हुए दिखाई दिया है Roman Reigns को। सो, इस थिंग के ऊपर डिटेल में बात करेंगे। And also CM Punk and Brock Lesnar को भी लेकर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट है। And Cody Rhodes and Drew McIntyre क्या हमें रेसलमेनिया 39 में देखने को मिलेगा। एंड मंडे नाइट Raw के अंदर हमें एक शॉकिंग रिटर्न जो कि एक तरीके से स्पॉइल हो चुका है, लीक हो चुका है। सो उस थिंग के ऊपर भी डिटेल में बात करने वाले हैं। एंड और भी अच्छी खासी और इंटरेस्टिंग अपडेट्स होने वाली है इस वीडियो के अंदर। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई क्या कर रहे हो यार, आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती हैं। सो ऑफकोर्स चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ओके तो चलते हैं फ्रेंड टॉपिक पे आते हैं। So first of all first update की तरफ चलते हैं। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है कायरी सेन की तरफ से। सो कायरी सेन जो कि अपने रिसेंट के इंटरव्यू में जो कि हमें इन टूर्नामेंट के साथ में देखने को मिलता है, तो जहां पे हमें कायरी सेन कहते हुए दिखाई देती हैं WWE के रिटर्न को लेकर। एंड जहां पर उनका यह कहना था कि अगर वो चाहे तो वो WWE के अंदर रिटर्न करते हुए दिखाई दे सकती हैं, क्योंकि विंस मैकमैहन ने जब उनको कहा था जब वो WWE को लीव करने वाली थी तो उस टाइम उनका यह कहना था कि तुम्हारे लिए WWE हमेशा खुला हुआ है और जब चाहे तुम वापस से आ सकते हो। सो ये कुछ जो कि विंस मैकमैहन ने कहा था वो भी कायरी सेन को। तो ऑफकोर्स यहाँ पे अगर कायरी सेन चाहेंगी तो मे बी वो हमें फ्यूचर में एक बार फिर से WWE के अंदर देखने को मिल सकती हैं। ओके सो चलते हैं वैसे नेक्स्ट वन अपडेट की तरफ। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है पेज की तरफ से। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि पेज जो कि अपने Instagram अकाउंट पे काफी कुछ रिवील करते हुए दिखाई देती हैं, जहां पर उनका यह कहना था कि पेज को काफी ज्यादा यकीन है, 1000% यकीन है कि वो रिंग के अंदर एक बार फिर से हमें जल्दी से जल्दी रिटर्न करते हुए दिखाई देंगी। तो ये कुछ यहाँ पे पेज का कहना था। एंड ऑल्सो पेज का ये भी कहना था कि जो विंस मैकमैहन से मेरी कन्वर्सेशन थी, वेल जहां पर विंस मैकमैहन ने जो कि नॉर्मली कहा कि वो कॉन्ट्रैक्ट को रिन्यू नहीं करने वाले पेज के साथ में, तो ये कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। यानी कि जो कन्वर्सेशन थी, जो रिलेशनशिप है WWE के बीच में, वो उतनी बिगड़ी भी नहीं है, काफ़ी अच्छी खासी रिलेशनशिप है। तो ये कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है पेज की तरफ से। एंड ऑल्सो पेज भी ये भी कहते हुए दिखाई देती हैं कि उनका कॉन्ट्रैक्ट खत्म होने के बाद उनके पास कोई नॉन कंप्लीट क्लॉज नहीं है, जिसके वजह से उनका कॉन्ट्रैक्ट खत्म होने के उसके दूसरे दिन ही बाद हमें किसी और कंपनी के अंदर भी देखने को मिल सकती है। तो ये कुछ हमें यहाँ पे पेज को लेकर देखने को मिल रहा है। सो ऑफकोर्स भाई ये भी देखना काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। ओके सो चलते हैं वैसे नेक्स्ट वन अपडेट की तरफ। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है सैमी ज़ेन की तरफ से। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि सैमी ज़ेन को लेकर रिसेंट के इंटरव्यू में जो कि हमें आफ्टर द बेल पॉडकास्ट देखने को मिलता है, तो आफ्टर द बेल पॉडकास्ट में हमें यहाँ पे कोरी ग्रेव्स काफी कुछ बातें कहते हुए दिखाई देते हैं। एंड जहां पर सैमी ज़ेन को लेकर यह कहना था कि जो सैमी ज़ेन है इनका और WWE मैनेजमेंट के बीच में जो कि हमेशा फ्रस्ट्रेशन देखने को मिलती है, तो ये कुछ हमें यहाँ पे जो कि आफ्टर द बेल पॉडकास्ट में कोरी ग्रेव्स जो कि रिवील करते हुए दिखाई देते हैं। एंड I think मुझे लगता है कि ये भी एक स्टोरी लाइन का पार्ट है, क्योंकि भाई आफ्टर द बेल पॉडकास्ट भी WWE का ही पॉडकास्ट है, तो ऐसे में हम कहाँ से यकीन कर सकते हैं। तो ये कुछ हमें यहाँ पे सैमी ज़ेन को लेकर देखने को मिल रहा है। ओके सो चलते वैसे नेक्स्ट वन अपडेट की तरफ। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है सी एम पंक की तरफ से। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि सी एम पंक अपने रिसेंट के इंटरव्यू में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात रिवील करते हुए दिखाई देते हैं। एंड ये हमें देखने को मिलता है ब्रॉक लेसनर को लेकर। एंड जहां पर सीएम पंक का ये कहना था कि जब मैंने प्रोफेशनल Wrestling को छोड़ा, यानी कि जब वो Wrestling छोड़ दिए उसके बाद जब वो स्विच हुए जो कि एमएमए के अंदर, मिक्स मार्शल आर्ट्स के अंदर, यूएफसी के अंदर, तो वहां पे जाने के बाद जो सीएम पंक हमें लड़ते हुए दिखाई दे रहे थे, तो ब्रॉक लेसनर की तरफ से टेक्सटिंग देखने को मिली थी सीएम पंक को लेकर। एंड जहां पर ब्रॉक लेसनर पूछ रहे थे कि क्या मैं इसमें तुम्हारी कोई हेल्प कर सकता हूं, तो इस हेल्प के लिए पूछ रहे थे जो कि ब्रॉक लेसनर सीएम पंक से। तो ये कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा था, यानी कि ब्रॉक लेसनर जो कि हेल्प के लिए पूछ रहे थे कि क्या कोई हेल्प की जरूरत है सीएम पंक को मिक्स मार्शल आर्ट के अंदर स्विच करने के बाद। तो ये कुछ हमें यहाँ पे सीएम पंक जो कि अपने रिसेंट के इंटरव्यू में रिवील करते हुए दिखाई देते हैं। ओके सो चलते वैसे नेक्स्ट वन अपडेट की तरफ। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है एंड ये है जो कि अलेक्सा ब्लिस की तरफ से। सो अलेक्सा ब्लिस हमें यहाँ पे कहते हुए दिखाई देती है जो कि रिसेंट के इंटरव्यू में, एंड जहां पर उनका ये कहना था कि वो जजमेंट डे के एक मेंबर से लड़ना चाहती हैं एंड वो मेंबर कोई और नहीं, वो है रिया रिप्ली, और रिया रिप्ली के साथ में एक मैच लड़ना चाहती है और काफी ज्यादा तारीफ भी करते हुए दिखाई देती है यहाँ पे अलेक्सा ब्लिस। सो यहाँ पे क्लियर करते हुए दिखाई देती है कि अलेक्सा ब्लिस जो कि रिया रिप्ली के साथ में एक न एक बार जो कि मैच लड़ना चाहती हैं। ओके सो चलते हैं वैसे नेक्स्ट वन अपडेट की तरफ। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है एंड ये है जो कि कोडी रोड्स एंड इसके बाद तो ड्रू मैकेंटायर को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि Cody Rhodes and Drew McIntyre को लेकर बैटिंग ऑड्स देखने को मिले हैं कि रेसलमेनिया 39 के अंदर कौन सा बंदा हमें जो कि मेन इवेंट करते हुए दिखाई दे सकता है। सो मेन इवेंट में पहले तो हमें the Rock and Roman Reigns को कोई भाई बीट नहीं कर पा रहा, क्योंकि वो दोनों सुपरस्टार तो मेन इवेंट में देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, जो कि नाइट टू में हो सकता है। लेकिन नाइट वन के लिए भी हमें एक इंटरेस्टिंग मेन इवेंट देखने को मिल सकता है। सो रेसलमेनिया 39 के मेन इवेंट को लेकर एक काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग बैटिंग ऑड्स देखने को मिलता है। तो जहां पे हमें बैटिंग ऑड्स ये देखने को मिल रहा है कि नाइट वन के अंदर हमें द रॉक एंड इसके बाद तो जो Roman Reigns है वो तो मेन इवेंट करते हुए दिखाई दे सकते हैं, but Cody Rhodes and Drew McIntyre भी जो कि उसी लाइन में है। एंड जैसा कि आप देख सकते हो तीसरे नंबर पे कोडी रोड्स एंड चौथे नंबर पे ड्रू मैकिंटायर देखने को मिल रहे हैं। तो ऐसे में चांसेस काफी अच्छे खासे अगर इस बैटिंग ऑड्स की बात करें तो रेसलमेनिया नाइट टू में नहीं, लेकिन नाइट वन में Cody Rhodes versus Drew McIntyre में भी देखने को मिल सकता है और ये एक काफी बढ़िया मैच भी हो सकता है अगर ऐसा कुछ देखने को मिला।
सो लेट्स सी भाई अगर ऐसा कुछ भी होता है तो देखना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। ओके सो चलते हैं वैसे नेक्स्ट वन अपडेट की तरफ। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है एंड ये है ग्रेसन वॉलर की तरफ से and the tribal chief head of the table Roman Reigns and bloodline को लेकर न्यूज़ देखने को मिल रही है। जैसा कि आप लोग को बता दूं कि हमें यहाँ पे ट्वीट देखने को मिलता है पहले तो WWE की तरफ से एंड उनका ये कहना था कि न्यूज़ फ्लैश हो रही है कि जो ग्रेसन वॉलर है वो केयर नहीं करते THE BLOODLINE को लेकर, यानी कि BLOODLINE को वो केयर नहीं करते कि कौन है BLOODLINE. तो ये कुछ हमें यहाँ पे ग्रेसन वॉलर को लेकर देखने को मिलता है जो कि WWE की तरफ से ट्वीट देखने को मिलता है। एंड इसके बाद दी ऊसोस का भी ट्वीट देखने को मिलता है जहां पर दी ऊसोस कहते हैं कि keep that same energy when we pull up Uce, यानी कि हम जब आएंगे तो उस टाइम पे भी यही जो एनर्जी देखने को मिल रही है, यही जो टोन देखने को मिल रही है, इसी एनर्जी को उस टाइम पे भी रखना। तो ये कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। जिसके बाद हमें ग्रेसन वॉलर की तरफ से दी ऊसोस के ट्वीट का रिप्लाई देखने को मिलता है जहां पर ग्रेसन वॉलर कहते हैं कि make sure you ask Roman's permission to work Tuesdays, यानी कि इनका यह कहना है कि पहले I hope कि तुम परमिशन ले लो Roman Reigns से ट्यूसडे में वर्क करने के लिए, यानी कि NXT 2.0 के अंदर वर्क करने के लिए। तो ये कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिलता है ग्रेसन वॉलर की तरफ से। तो यहाँ पे दी ऊसोस और ग्रेसन वॉलर और यानी कि BLOODLINE के बीच में काफ़ी अच्छी खासी हीटअप देखने को मिल रही है। तो ग्रेसन वॉलर चाहते हैं कि दी ऊसोस NXT 2.0 के अंदर देखने को मिले और Roman Reigns की परमिशन लेकर आए, यानी कि यहाँ पे सीधा सीधा BLOODLINE को पोक करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और ऐसे में अगर Roman Reigns को गुस्सा है तो हम सभी लोग जानते हैं Roman Reigns तो वैसे NXT के अंदर देखने को नहीं मिलेंगे, इसके चांसेस बिल्कुल भी कम है। मतलब भाई बंदा स्मैकडाउन के अंदर नहीं देखने को मिलता, बहुत मुश्किल से देखने को मिलता है, वो NXT के अंदर देखने को मिल जाएगा। बट ग्रेसन वॉलर ने जो कि एक तरीके से यहाँ पे Roman Reigns को भी पोक कर दिया है। लेट्स सी भाई वैसे फ्यूचर में हमें क्या देखने को मिलता है। मुझे लगता है कि दी ऊसोस जाएंगे और ग्रेसन वॉलर को बहुत ही बुरी तरीके से डिस्ट्रॉय करके चले आएंगे। सो देखते हैं भाई वैसे हमें क्या थिंग देखने को मिलता है। ओके सो चलते हैं वैसे नेक्स्ट वन अपडेट की तरफ। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है Bray Wyatt को लेकर। तो Bray Wyatt का जो कि हमें मीट एंड ग्रीट देखने को मिलने वाला था, तो मीट एंड ग्रीट में हमें देखने को मिले, जैसा कि आप यहाँ पे कुछ फोटोज देख सकते हो Bray Wyatt के। तो Bray Wyatt फिलहाल के टाइम पे इस कंडीशन में हमें यहाँ पे Bray Wyatt देखने को मिल रहे हैं। ओके सो चलते वैसे नेक्स्ट वन अपडेट की तरफ। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है एंड ये है जो कि द वाइपर Randy Orton की तरफ से। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि Randy Orton के रिटर्न को WWE पहले ही स्पॉइल कर चुकी है, लीक कर चुकी है। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि मनी इन द बैंक के बाद का जो हमें मंडे नाइट RAW देखने को मिलेगा यानी कि 4 जुलाई को, तो वहां पर Randy Orton को एडवर्टाइज किया जा रहा है WWE dot com पे एंड वहां पे हमें जो कि Randy Orton यानी कि द वाइपर Randy Orton का रिटर्न देखने को मिल सकता है। तो ये कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो एडवर्टाइज तो किया जा रहा है, तो ऐसे में चांसेस काफी अच्छे खासे कि हमें Randy Orton का रिटर्न देखने को मिल सकता है। और Randy Orton versus SummerSlam में जो कि हमें Randy Orton versus Roman Reigns के मैच का रूमर्ड है, तो मनी इन द बैंक के बाद तो ऑब्वियसली हमें देखने को मिलेंगे। सो ये कुछ हमें यहाँ पे लीक होते हुए दिखाई दे रहा है। सो वैसे आप लोगों का क्या ओपिनियन है इन सारी थिंग्स के ऊपर मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। वेल वैसे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, डिसलाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना कर सकते हो। And also Instagram and Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वेल वहां पे जाके जरूर फॉलो भी कर सकते हो। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई क्या कर रहे हो यार, आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती हैं। सो ऑफकोर्स चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ओके सो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस। समय की मार है ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आरकेओ था लगाया।